बहुत सारे लोगों को एक कंफ्यूजन होता है कि एक Entrepreneur क्या है और एक Businessman क्या है। सही है ना? शायद आपको भी होगा कि बहुत बार ऐसा लोग मैं Businessman हूँ, मैं Businessman हूँ, मैं Businessman हूँ, और बहुत सारे लोग होते हैं बेसिकली कहते हैं मैं Entrepreneur हूँ। What is the difference between this? उससे अगर मैं बढ़कर बात करूँ, मैं एक अच्छा सा कोट देना चाहूँगा। अगर आपने कभी ध्यान से सुना होगा तो रतन टाटा ने एक बार बात की थी कि रिलायंस इंडस्ट्री जो है they are Businessman और हम लोग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। क्या फर्क है दोनों में? क्या फर्क है Businessman और इंडस्ट्रियलिस्ट? रतन टाटा जी ने बताया था वो क्यों है वो Businessman, क्योंकि वो रिलायंस जो है प्रॉफिट लॉस का सोचता है। मेजोरिटी अगर वो काम करते हैं तो या तो ऐसा सोचते हैं कि मैं खुद ब खुद सारा चीज़ें करूँ, बिजनेस भी करूँ तो सारा कंट्रोल मेरा होना चाहिए, इंडस्ट्री पूरी कंट्रोल मेरे हाथ में होनी चाहिए। वो Businessman की सोच होती है। और इंडस्ट्रियलिस्ट क्या होता है कि मैं खुद बनूं और मेरे साथ बाकी लोगों को भी ग्रो करूं। ये फर्क है एक इंडस्ट्रियलिस्ट और बिजनेस। ये रतन टाटा जी ने बताया था। उसी के अगर आगे कंटिन्यूशन करते हैं कि एज एन Entrepreneur और एज अ Businessman क्या सोच में फर्क होता है। अगर Businessman की अगर बात करते हैं पहले तो उसके लिए प्रॉफिट और लॉस बहुत मायने रखता है। उसके लिए नॉलेज शेयरिंग या डेवलपमेंट से ज़्यादा भी क्या मायने रखता है कि कैसे मैं पैसे कमाऊं, राइट, और कैसा प्रॉफिट लेस करूं। और जो Entrepreneur होता है वो विजनरी होता है, वो आगे का सोचता है कि शायद मुझे फ्यूचर में बिजनेस करना है, मैं आज लॉस कर रहा हूँ लेकिन ये बिल्ड बेसिक बिल्ड कर रहा हूँ, राइट। सो बहुत ज़रूरी है, अगर आपकी पहले जब तक ये सोच डेवलप नहीं होगी कि मेरी Businessman या तो Entrepreneur की सोच क्या, सब लोग अपने आप को Entrepreneur कहते हैं पर सोचते हैं फिर बाकी Businessman जैसा है, इसमें कैसा पैसा मिल जाएगा, क्या पैसा मिल जाएगा, किस तरह से पैसा मिल जाएगा। पैसा Entrepreneur के लिए बाय प्रोडक्ट होता है। वापस रिपीट कर रहा हूं, एज एन Entrepreneur पैसा बाय प्रोडक्ट होता है। आप अगर कुछ अच्छा काम करते हो, आप अच्छा विजन के साथ इंडस्ट्री सोसाइटी के लिए कुछ अच्छी चेंज लाते हो, तो बाय डिफॉल्ट पैसा तो फॉलो करना ही है। पर Businessman के लिए सबसे पहले पैसा होता है, उसका प्रॉफिट एंड लॉस होता है। तो वो अच्छा काम हो, बुरा काम हो, कैसा भी काम हो, करने को रेडी हो जाता है, राइट, क्योंकि उसके लिए वो प्रॉफिट या लॉस मायने रखता, लॉस किया बाय विड्रॉ भी कर लेता। पर Entrepreneur होता है वो अपने कमिटमेंट के ऊपर, अपने विजन के ऊपर और लॉन्ग टर्म प्लानिंग के ऊपर काम करता है। वो सोचता है कि वो इंडस्ट्री में क्या चेंज कर रहा है, वो सोचता है कि इंडस्ट्री को वो क्या दे रहा है, उसका रिटर्न जो होता है वो मनी होता है। Businessman के लिए वही होती है कि मैं जो है उसका इमीडिएटली रिटर्न मिले मुझे। Entrepreneur की सोच एक लंबे विजन से होती है। वो सोचता है कि फ्यूचर में क्या आने वाला है, मैं क्या कर सकता हूँ और मैं किस तरह से, वो खुद की सोच के ऊपर काम करता है। Businessman मेजोरिटी मैंने देखे हैं वो किसी का सोच का लेके लेने के लिए, किसी की शॉर्ट टर्म सोच के ऊपर वो अच्छा कर रहा है उसका ढूंढ लूँ, ये अच्छा कर रहा है उसका ढूंढ लूँ, ये सोच से डेवलप कर। तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है, अगर आप अच्छे Entrepreneur बनना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि मैं ना सिर्फ Businessman बनूं, मैं एक अच्छा Entrepreneur बनूं, तो लंबा सोचो, विजन देखो कि मैं क्या कर सकता हूं।
आप सोचो कि फ्यूचर कहाँ पे जाने वाला है, फ्यूचर कौन सी इंडस्ट्री में आ रहा है, कौन सी इंडस्ट्री का नॉलेज लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए। Entrepreneur अपना नॉलेज सबसे ज़्यादा जो एक्सपीरियंस होता है वो अपने को गेन करता है, सबसे ज़्यादा नॉलेज के ऊपर फोकस करता है instead of P and L, right. Entrepreneur की ये सोच होनी चाहिए कि लंबे में, कि तीन साल के बाद, पाँच साल के बाद, दस साल के बाद कहाँ पहुँच सकता हूँ मैं, उसका विजन देखने की आदत एज एन Entrepreneur होती है, राइट। सो मेरी गुजारिश है अच्छे Entrepreneur बने। समाज के अंदर, सोशल लाइफ के अंदर क्या चेंजेस हम लोग ला सकते हैं। आज मैं कुछ भी नया वेंचर ले रहा हूँ, उसमें सोसाइटी में क्या इफेक्ट हो सकता है, सोसाइटी को मैं कैसे चेंज कर सकता हूँ, ये सोच एंटरप्रेन्योरशिप की होती है, ना कि सारा मैं ही रखूं और बाकी सबको डेवलप ही नहीं करने दूं, राइट। तो ये सोच Businessman की होती है कि सारा कंट्रोलिंग पावर, पर Entrepreneur सोचता है कि मैं भी ग्रो करूं, साथ में साथ इंडस्ट्री भी ग्रो करे और साथ में साथ दूसरे लोग भी आए और जो आगे बढ़ के ग्रो कर पाए। तो मेरी गुजारिश है अच्छे Entrepreneur बनिए, क्योंकि आज बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है आपके पास। दुनिया एक यंग इंडिया को देख रही है, अब इस यंग इंडिया को अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है। हम लोग अभी भी यूएस के कल्चर से आदी है, नंबर वन नंबर टू बनने के आदी है। इंस्टेड ऑफ दिस बेस्ट बनने का ट्राई कीजिए कि ट्राई कीजिए कि मैं कुछ अच्छा कर पाऊँ, मैं किस तरह से अच्छा कर सकता हूँ सोसाइटी के लिए, अपने समाज को कैसे मैं डेवलप कर सकता हूँ, वही हमें सच्चा Entrepreneur बनाता है। I am sure आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो मेरी गुजारिश है प्लीज़ शेयर कीजिए, लोगों को बताइए कि एज ए Entrepreneur मेरी क्या सोच होनी चाहिए, मैं किस तरह से चेंज कर सकता हूँ, तभी जाके भारत के वो सुनहरे दिन वापिस आ पाएंगे। Thanks lot for watching this. और कुछ क्वेश्चन है, क्वेरी है, मेरी गुजारिश है हैशटैग आस्क ट्रिपल iiiem लिख के पूछिए। अगर आपने हमारे बहुत सारे वीडियोस नहीं देखे हैं, हमने स्पेसिफिकली EXIMpreneurs के ऊपर वीडियोस बनाए हैं। हमने एक नया वर्ड दिया हुआ है जिसको कहते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट Entrepreneur, जिसका शॉर्टर वर्जन हमने बनाया हुआ है EXIMpreneur, जो बिजनेस कर रहे थे अब तक, पर अब उन्होंने एंटरप्रेन्योरशिप का सोचा है और वो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट इंडस्ट्री के first generation export import entrepreneurs है वो, इसलिए वो EXIMpreneurs है। सो मेरी गुजारिश है ऐसे लोगों के साथ आप देखिए, जुड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखिए, शेयर कीजिए, ताकि आपको भी वो मोटिवेशन मिलता रहे और आप भी ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट इंपोर्ट को आगे बढ़ाते रहो। जय भारत, जय हिंद।